हेलो, गुड मॉर्निंग दोस्तों, 17 नवंबर 2018 की प्रिलिम्स अबिटर सीज में आपका स्वागत है, डिस्कसन करने से पहले हम आपको एक चीज बताना चाहूँगा, कि जो हैंडिटेन नोट्स हैं, वो आपको सोट फोर्म में, जो वेलकम यूपेसी का ये टेलिगराम चैन कर दी जाएगी, और नॉर्मल जो ये PDF है, जैसे कि एपनी PPT वगरा की, ये भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी, दोनुई चीज आपको वेलेबल हैं, वो हो जाएगी, इसी के साथ हम आपको बताना चाहूँगा, कि जो हमारे क्यूसंस, डिस्कसन की सिरीज थी, उसको हम अ होती है, तो हमको आगे पीछे के range हो कर लेते हैं, कि जिसी दिन कम news जाएगी है, तो पीछे के एक दो news गोर कर लेते हैं, किस दिन जाएगी है, तो आगे पीछे adjust है, वो कर लेंगी, और जो question discussion है, वो दो पर को, ये evening तक है, उसका time भी हम जल्दी fix है, वो कर लेंगी, इसके साथ ही रही बात है, कि ये एक issue था, कि सर, जो भी हमारे questions वगर आउते हैं, इनके comment box में answer वगर आगी, तो देखो, answer है, वो भी आपको actually, अभी Welcome UPC का जो channel है YouTube पे, वहाँ पे community tab एक start हो गया है, तो वहाँ से काफी सहलियत हो जाएगी questions के बारे में, और आपको answer भी वहाँ मिल जाएगी, तो question discussion का नया तरीका जल्दी लेके आ रहे हैं, आज से basically discussion को में start करेंगी, और जो handwritten notes है, जैसा है मैंने आपको बताया, कि Welcome UPC के telegram channel से आप download है, उनको कर सकते हो, तो आपको keyword की form में, सारे notes है, वह available वहाँ पे हो जाएगी, तो देखो, सबसे पहले, अभी हम मेप को देखते हैं आज, क्योंकि हमारे लिए मेप काफी important हो जाता है, basically हम South और East Asia के countries के बारे में जानते है, ये fact हमारे थोड़े लिए important भी हो जाता है, और हमें पता भी होना चाहिए, कि बहुत कहां कहां पर क्या चल रहा है, क्योंकि अपी recently East Asia सब्मीट है हो वा था, और भारत के प्रधान मंतरी ने उसमें party split भी किया, तो थुड़ा हमें पता होना चाहिए कि East Asia सब्मीट होा, तो कौन-कौन सी country उसके member हो अगर है, देखो East Asia सब्मीट का अब गया, सबसे पहले तो ASEAN country और plus 6 है, तो ASEAN plus 6 सा concept कहाता, plus 6 में ऐसा है कि plus 3 और plus 3 आपको ऐसे याद प्लस 3 में आप उपर वाले 3 कंट्री आड़ लेना, जिसमें Japan हो गया, South Korea हो गया और चाहिना को आड़ करना है, इसके बाद में नीचे की प्लस 3 है, उसमें आपको बताया कि India, Australia और New Zealand, इन तीनों को आड़ करना है, तो इस तरह के से plus 6 कंट्री हो जाएंगी, जो East Asian Summit है, उस तो काफी काफी rust धी, उसकी BPM discussion करने वाल है, पहले हम धापे थोड़ी लोग किया ओप लोकेशन देख लेते हैं, यह तो इंड Mary, यह चाईना की रोकेशन है और Mongoliya यहाँ पर इसकी लोकेशंम मे थोड़ा देखे लेता है यहाँ आप यह फिर बात कर्या ने आपको यहां पे बांगलादेस हो गया बांगलादेस के बाद मैं मीधं आप यहां पे यह देख रहे हो यह सारा मैन्मार कि इस वाल्य एड यह की पता हुना टाफ हो चाहित थाssen पोरी घंटियलान फेय गल्फ अग झापे मैं में लिए फ्र। पूछी तरीके से यह रहा कमबोडिया के बाद में यह थरी आता है वी आतना काफी लंबा एरिया पतलास है सही देख सकते हो यह हो गए वी आतना आप नहीं देख लिया अब देखो यहां पे भीच में च्छोटी सी कंटी है ला उस यह आपको दिख रही होगी यहां ला उस यह बिसली लेंड लोक्ट तो यह धान रखना है कि जो East Asian counties है उसमें लाओस है वह लेंड लोक्ट है उसको कहीं पी कोई बोर्डर वगर टेचनी करता है मलपानी वगर का इसके बाद में हम यहां पे बात करें यह आ जाते हैं हम मलेसिया और यह आपर आगा है सिंगापूर तो देखो निकबार के सबसे closest है आपको लगता हो गया तो सिरीलंखा उसके मलधी तो काफी दूर है तो वह तो ऑपिसली वह हो नहीं होना था तो देखो यहां पे सुमात्र है वह काफी नस्दी गे देख सकतो यह तो गया निकबार नमारा निकोय आएलेंड यहां पर और यह सुमात्रा है तो यह काफी नस्दीग यह है जावा यहाँ पर थोड़ा दूर है और भी बैसिकलि हम नाम ऐसे लेते हैं कि जावा सुमात्रा बर जावा हमसे दूर है और सुमात्रा हमारे काफी क्लोज है फिर यह बैसिकलि हाँ पर चोट-चोटी और भी कंटीज है यह स्ट्रेट है उसका नाम बताना आपको कि मलेशिया और सिंगापको कौन सी स्ट्रेट है वो अलग करती है तो वो काफी एहम हो जाते है और उसके बारे में आपको comment box नो भी बताना है फिर यहां पे पापा नुगूनिया करेंटी है छोटी सी इसको भी आप यहां पे देख सकत सबसे पहला जो article हम discuss कर रहे है हिमालयन state regional council को लेकिंग कंटेक्स्ट यह है कि नीती आयोग ने अब भी sustainable development को सुनिशित करने के लिए कि हिमालयन region है उसमें भी sustainable development भी ढंक से हो सके इसके लिए basically हिमालयन state regional council का निर्मान है वो किया है तो देखो यह धान रखना है कि एक तो न आप देखो होगा क्या है, इसमें इंडिया के बारे स्टेट में फैला होा है ,कौन-कौन-कौन से अनुनाचल प्रदेश, मनिपूर, मेगाले, मिजोरम, नागालें, सीकिम, त्रिपूरा और इसे आसाम और इसे के साथ वेस्ट बंगोल वेस्ट बंगोल के दो डिस्टिक है एक चुली दार्जिलिंग है एक तो और एक है कलिमपोंग तो थोड़ा में यह आइडिया होना चाहिए इस डिस्टिक का कोई जुरूत नहीं है बस यह आइडिया हो कि हां बही कौन कौन से बार है स्टेट है इनमें थोड़ा कन्फीजन ह हो सकता है इस पेसली आसाम और वेस्ट बंगोल को लेगी तो इनका धान में रखना है अब देखो हिमालन लीजन आपको बता है कि लगाताल ग्लोबर मागिन की वजह से उसको खत्रा है न वो बढ़ता जा रहा है इसलिए वहां पे जो भी स्पेसिज पाई जा रही है उनको सस्टेंट डंग से डवलप करना भी ज़रूती है और बायर डायोश्टे को भी बचाना ज़रूरी है और इसलिए बेसिकली उसका यूज है उससे डंग से हो उसके कि मतलब ऐसा नहीं हो कि वहां के जो भी रिसोर्ट इस हम यूज कर रहे है उसकी वहां पे एक तरिक जो भी का लिव वह थे वह कथम सा हो जाई इसलिए विवी ए माल्य इस्क cambiom continent आए वो क्या गया है तो हो और आजमोचो को लेकिकि हम जान लेते है कि बहूर क्या सीन हहा है लिए देखो अबहूरे इमड इंप्र नट बदेखिणल बॉल हो जाती है तो इसके आए हुवान में दिसक इस से से पहले हम दगते है आदी महसुव और भी ग्या मैं किया कि जो भी होता है चाटाई हाई है वह प्रोडेक्ट को भार लाके लोगों से आवेर करवाई जाए और उनके प्रोडेक्ट को भीचा जासगे तो बेसिकली जो भी आदिम और सो स्टार्ट हुआ है उसकी थीम यह है कि ए सेलिब्रेशन ओपदा है इस पर ट्राइबल कल्चर्टर क्राफ्ट और कुजिन और इसिकसात कॉमर्स तो यह चीज थीम थोड़ी धान में रखनी है अब थोड़ा हम ट्राइफेड के बारों भी ज तैसी में तो यह वगरा तो इतना जुरूरी नहीं है कब क्या बनाया गया बैट हमें एक तो यह अपत्वनाशी के ट्राइफेड का काम क्या है मिनिस्ट्र और टैबल अफेर के इंतरकते बेसिकली आती है है कि ट्राइबल के जो भी प्रोडेक्ट है उन्हें टोकरी बनाई अटी प्रोडेक्ट होते है उनके ब्रोडेक्ट होते हैं उच्छी दा मिल जाती है क्यों वो सारी चीज़े हैंडमेंड नहते हैं मैक्सम तो एक वह बैब आपके पेकषिएolesome को रुग है, मनि पहले में में डिसकस कियाたा भी कि recently 13 ओर इस्ट-असयांन के सँप्ष्ट है वह श्टार्ट हो आता तो यह में ज़को यह एक दो कि आगे पीस्ट के पता हो न था, यूज यह दे था और जो भी डिसेंटली आगी होने वाला वो भी कहा होगा तो तेरो एस्टेशान सब्मीट कहा हुआ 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 सिंगापूर में हुआ तो वो दो हमें देखो पता है इसके साथ ही जो बारवान सब्मीट था वो फिलिपिन्स में आयोजित किया गया था लास्ट साल 13-14 न मतलब इस्टेशान जो ग्रूप बनाए गया है वो 2005 में बनाए गया था स्टार्टिंग में तो इसमें 16 कंटी थी आशियान प्लस 6 हमने पता है था कि आशियान की 10 कंटी प्लस 6 में चाइना साउथ कोरिया जापान और यहां पे और उस्ट्रेलिया इंडिया और दिए जी आशियान हम इसमें सामिल है वो होगे थी तो मैं दाना रखना की इस्टेशान स्ब्मिट में 18 कंटी यह के अंपे बन जाता है एक इस्टेशान सुम्मिट है वो आपको पता की इंडिया के लिए बहुत इंडिया क्या है पहले से है नह lacना तों हमें इस्टेशेड तब उनके साथ हमारे linkage अच्छा होना चाहिए, तब ही हमारे economy को ज्यादा benefit मेरेगा, उनके साथ हमारे culture lesson पहले से ही है, तो उमें बहुत सा benefit वहाँ पे मिल चकते हैं, और इसलिए basically focus किया, इंडिया नहीं अपनी location policy लेके, इसके बाद में active policy लाएगी थी, ताकि eastern जो countries हैं, आ Southeast Asia की भी countries हैं, और South Asia की भी countries हैं, और इसी के साथ यह हम बात के हैं, कि दो countries और भी है, Asia के इलावा, इसमें एक तो Russia हो गया है, और एक इसमें हो गया, USA है, तो यह effect भी थोड़ा में दान में रखना है, कि बहुत 2011 में इसमें दो लोग और सामिलयां पे हो गया है, काम के हैं देखो इसका काम हो, जैसे और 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 इसमेंस होते हैं, उसे की तरह काम है, मतलब काफी डामेंट्स होती हैं, जैसे कि environment and energy के लिए काम करना, education, finance, global health issues, इसके साथ ही जहां पर बात करें, pandemic details होती है, उनके लिए natural disaster management और ASEAN connectivity, मतलब आपस में एक connectivity है, उसको strong क्या जास हो आउजित होता है, क्योंकि ASEAN connectivity से मिलके तो बना हुआ है, तो यह थोड़ा fact हमें, यहाँ पर पता होना चाहिए, next जो हमारा article है यहाँ पर, वो है cherry blossom festival को लेकिन, तो recently cherry blossom festival है, वो 14-17 November 2020 में मेगाले की capital silong है, वहाँ पर आउजित है, हो क्या जा रहे है, तो धाना कि international cherry blossom festival ह हो कहाँ पर आउजित क्या जा रहे है, में घाले में, अब है क्या cherry blossom, तो cherry blossom होता है, कि cherry blossom होता है, कि cherry पेड़ों होता है, उन में आपको पता है, कि जब भी फल लगेंगे, तो उससे पहले इनके full वगर आतने है, तो अभी यह जो इस time का period है, basically, यह November का time होता है, यहाँ पर इसलिए काफी popular है, और हमें पता होना ची कहाँ पर है, तो basically, जो Himalayan cherry blossom है, वो उसकी बात यहाँ पर की जा रही है, अब हम बात करें, जो हमारा next article है, वो आह है, Network for Development of Agricultural Cooperative in Asia and the Pacific, NEDAC के बारे में, देखो basically, जो NEDAC है यह 1991 में setup की गए थी, और यह body इसलिए important है, कि इसकी भी effect ही है, कि इसमें basically इसको बनाया किस ने था, NEDAC ने, किस ने setup किया, तो देखो तो आप तक है, United Nation के अंदर Food and Agriculture Organization है, FAO, उसने इसके साथी International Cooperative Alliance ने, और इसके साथ International Level Organization, तो यह तीनों ही body हमारे लिए important है, कि भाई, कि किस ने इसको बनाया, किस के दोरा setup है, हो क्या गया, काम तो देखो इसका बहुत simple है, इसका काम यह ही है, कि जो rule area के अंदर food और जो livelihood security है ना, उसको सुनिशित क्या जासके है, क्यों देखो Asia और Pacific वाला जो area है ना, जिसे हम हिंडो Pacific बोलते है, इस वाले area में कैंगी, काफे ज़्यदा दिक्कत का लोगों को सामना करना बरता है, ब भी पना contribution यहाँ पर निवाता है, और इसमें agriculture जो प्रोटेक्ट होते हैं, उनको promote क्या जाता है, cooperative societies क्याता है, इसके साथ ही rule development को सुनिशित क्या जा सकता है, ताकि rule area के अंदर भी खाने की सिस्टम है, उसको स्रीडंग से continue रखा जा सके, तो बेसिकलिक यह ती थी आजगी ह इसके साथ हमने ट्राइफेट के बार में जाना, और तेहरवा East Station Summit जाना की, जो कि भी Singapore में जाना की, जो कि सिंगापूर में जाता है, और जो चोहदवान East Station Summit है, वो Thailand में होने वाला है, अगले साल, और लास्ट था बारवा, वो हुआता फिलिपिन्स में, पहला एडिसन था मलेशिया के कौलामपूर में हो जीता है, वो क्या गया था, इसके साथ ही हमने East Station Summit के बार में जाना, जो कि एक organization है, और basically FAO, ILO, और ICA के दौरा सेट अप हो क्या गया था, काम उसका क्या है, कि भूक मेरी से निपटने के लिए बेसिकली डील है, वो करता है, इसके साथ ही हमने Cherry Blossom Festival के बार में जाना, कि अभी हिमालेन Cherry Blossom Festival है, वो 14 से 17 नहुंबर के 20 में, मेखाले के Capital Shilong में अरजिता है, वो क्या गया है, तो हमें इसके बार में थोड़ा पता होना सी, तो फिलारकी discussion में इतना ही है, तो thank you, thank you almost for discussion.